पांच दोस्त एक रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं। ये पांच कॉलेज स्टूडेंट्स होते हैं और इन सभी को एडवेंचर करने का बहुत शौक होता है। आजकल इनके कॉलेज में एक गांव की बहुत चर्चा हो रही है। स्कूल के सारे स्टूडेंट्स में ये बात बहुत मशहूर है कि ये गांव भूतिया है और ये भी कि इस गांव में एक चुड़ैल भी रहती है। आज संडे के दिन ये पांच दोस्त उसी भूतिया गांव में जाने की प्लानिंग कर रहे हैं।
क्या तुम लोग पक्का श्योर हो क्या हमें इस भूतिया गांव में जाना चाहिए?
हाँ यार, क्यों तू डर गया क्या?
ये सुनकर कमल हंसता है।
<laughs> पागल है क्या? मैं नहीं डरता किसी से।
पर मैंने सुना है कि वो गांव बहुत खतरनाक है, जो भी वहां गया है आज तक वापस नहीं आया है।
अरे ये सब लोगों की बनाई हुई बातें हैं, भूत वूत कुछ नहीं होता। हम सब चलते हैं और सब कुछ रिकॉर्ड करके ले आएंगे।
अरे हाँ, मेरे पास कैमरा है, मैं अपने कैमरे में सब रिकॉर्ड करूंगा और हम उसे सोशल मीडिया में पोस्ट कर देंगे। अरे क्या पता हम इससे फेमस हो जाएं।
तो फिर ये फाइनल हो गया, अगले मंडे से हमारे समर हॉलीडेज शुरू हो रहे हैं, तो फिर हम अगले मंडे को ही चलते हैं। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है?
नहीं।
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 आयुष निशा की तरफ देखता है।
अरे क्या हुआ निशा, तुम तब से चुप बैठी हो। अरे तुम चल रही हो ना हमारे साथ?
निशा थोड़ा झिझक के सबकी तरफ देखती है। मुझे नहीं लगता कि हमें वहां जाना चाहिए।
अरे यार, अब क्या हुआ?
पता नहीं, बस मेरा मन बोल रहा है कि हमें वहां नहीं जाना चाहिए। अरे निशा चलो ना, बहुत मजा आएगा सच में। सब मिलके निशा को जाने के लिए मनाने लगते हैं और निशा आखिर में मान जाती है। अगले मंडे की सुबह पांचों दोस्त एक पार्क में मिलते हैं। सभी अपने साथ एक बैकपैक में अपना सामान लाए हैं।
चलो अच्छा है कि सभी आ गए। अरे मुझसे तो रुका ही नहीं जा रहा है उस गांव में जाने के लिए।
मैंने कैब बुक कर दी है, बस अभी आती ही होगी।
सब कैब का इंतजार करने लग जाते हैं और आपस में कुछ बातें करते हैं। थोड़ी देर में कैब आ जाती है और सभी कैब में बैठ जाते हैं और वो अपने सफर पर निकल पड़ते हैं। 2 घंटे के सफर के बाद कैब एक वीरान सड़क पर रुकती है।
अरे भैया आपने यहाँ क्यों रोक दी कैब? अब गांव अभी थोड़ा आगे है।
बेटा जी, मैं और इसके आगे नहीं जा सकता हूँ। अरे ये गांव भूतिया है, मुझे डर लगता है, आप सब यहीं उतर जाओ। हाँ।
अरे यार,
सभी कैब से उतर जाते हैं और आयुष ड्राइवर को पैसे दे देता है। कैब ड्राइवर उन्हें चेतावनी देता है।
एक बात बोलूं बेटा, तुम सब इस गांव में मत जाओ। अरे यहाँ जो भी गया है वो लौट के कभी वापस नहीं आया है। अरे हमने तो सुना है कि इस गांव में कोई भी जवान बच्चा या इंसान जिंदा नहीं रह पाया है। हाँ।
अरे अंकल आप चिंता मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
अरे मैं तो बस तुमको चेतावनी दे रहा हूँ। हाँ
हाँ अंकल आप चिंता मत करो।
कैब चली जाती है और पांचों गांव की तरफ चलने लगते हैं। 15-20 मिनट चलने के बाद उन्हें थोड़ी दूर वो गांव नजर आने लगता है। थोड़ी और देर चलने के बाद वो गांव पहुंच जाते हैं। गांव बहुत वीरान होता है और उन्हें कोई भी इंसान नजर नहीं आता।
अरे यार, यहाँ तो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा।
हाँ, अब हम क्या करें?
चलो हम किसी के घर पे नॉक करके देखते हैं।
हाँ, ये अच्छा आइडिया है। तुम लोगों को ये बात अजीब नहीं लग रही कि गांव में कोई भी इंसान नहीं दिख रहा है? इसमें अजीब क्या है, सब अपने घर के अंदर होंगे ना।
हाँ वही तो।
पर फिर भी, इससे पहले कि निशा अपनी बात पूरी कर पाती, आयुष उसकी बात काटते हुए कहता है,
अरे वहां देखो, एक बूढ़ी माँ आ रही है।
सब देखते हैं कि थोड़ी दूर से एक बूढ़ी माँ चल के आ रही होती है। उनके हाथ में एक लकड़ी का डंडा होता है जिसके सहारे वो चल रही होती है। सभी उस बूढ़ी माँ के पास जाते हैं। इन पांचों को देख के बूढ़ी माँ हैरान हो जाती है और उन्हें अजीब नजरों से देखती है। तुम लोग कौन हो और यहाँ इस गांव में क्या करने आए हो?
अम्मा जी, हम इस गांव में घूमने आए हैं, हम सब विद्यार्थी हैं।
तुम सब यहाँ से चले जाओ, ये तुम जैसे शहरी बच्चों के रहने लायक जगह नहीं है।
अरे माँ जी आप चिंता मत कीजिए, आप हमें बस रहने की कोई जगह बताइए।
बूढ़ी माँ कुछ चुप रहती है। निशा को बूढ़ी माँ की नजर बहुत अजीब लगती है और वो थोड़ा घबराते हुए रिया को धीरे से कहती है, रिया, तुम्हें इन बूढ़ी माँ की नजर अजीब नहीं लग रही? ये तुम क्या कह रही हो? निशा रिया को कुछ और कह पाती इससे पहले बूढ़ी माँ कहती है, ठीक है, तुम सब मेरे घर पे रुक सकते हो, चलो आओ मेरे साथ। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं सिवाय निशा के। निशा को लगता है कि इस गांव में कुछ गड़बड़ जरूर है। सभी बूढ़ी माँ के पीछे चलने लगते हैं। कुछ दूर चलने के बाद सब एक दो माले के घर में पहुंच जाते हैं। विनय अपने बैग में से अपना कैमरा निकालता है और सब रिकॉर्ड कर लेता है। बूढ़ी माँ घर का दरवाजा खोलती है और सभी उनके पीछे पीछे घर के अंदर घुसते हैं। मैं इस घर में अकेली रहती हूँ। ऊपर वाले माले में दो कमरे हैं जो मेरे बेटे बहू और पोते के थे। थोड़ी सी धूल जम गई होगी कमरों में, पर तुम लोग उसे साफ करके वहां रह सकते हो। मेरे घुटनों में दर्द रहता है, इसीलिए मैं ऊपर नहीं जा सकती। तुम लोग चले जाओ।
माँ जी, आपका बेटा बहू और पोता कहाँ चले गए? ये सुनकर बूढ़ी माँ उदास हो जाती है और वो कोई जवाब दिए बिना वहां से चली जाती है।
क्या यार निशा, तुम भी ना।
लगता है कि वो बूढ़ी माँ को छोड़ के शहर चले गए हैं, इसीलिए माँ जी इतनी उदास लग रही थी। कमल, आयुष, विनय और रिया ऊपर चले जाते हैं। बस निशा ही नीचे खड़ी किसी सोच में पड़ जाती है। तभी ऊपर से रिया आवाज देती है, निशा! हाँ आई। निशा ऊपर चली जाती है। पांचों मिलके दोनों कमरों की सफाई करते हैं। फिर विनय, कमल और आयुष एक कमरे में और निशा और रिया एक कमरे में अपने बैग्स रख के नीचे आ जाते हैं। इस वक्त शाम के 4 बज रहे हैं और उन्होंने यहाँ आते समय कुछ खा लिया था, इसीलिए उन्हें अभी भूख नहीं लगी होती। सभी घर के बाहर निकलकर गांव घूमने लगते हैं। विनय अपने कैमरे से सब रिकॉर्ड कर रहा होता है। ये सब बहुत अजीब है कि अभी तक हमें एक भी इंसान दिखाई क्यों नहीं दिया। इस गांव में कुछ तो बहुत गलत है।
गांव के लोग ऐसे ही होते हैं।
हाँ यार, तू भी ना जब से यहाँ आई है बहुत ही अजीब बर्ताव कर रही है।
चलो हम किसी के घर पे नॉक करके देखते हैं। ये कहते हुए रिया एक घर की तरफ चल देती है और बाकी सब भी उसके पीछे चल देते हैं। घर के सामने पहुंचते ही रिया जोर से आवाज लगाती है, हेलो, घर पे कोई है? घर के अंदर से कोई जवाब नहीं आता। रिया फिर से चिल्लाती है, हेलो, घर पे कोई है क्या? इस बार अंदर से एक बुजुर्ग आदमी की आवाज आती है।
अरे कौन है?
जी, वो हम शहर से आए हैं आपका गांव घूमने, क्या आप हमें अपना गांव घुमाएंगे?
अरे तुम लोग इस नरक जैसे गांव में क्यों आए हो? यहाँ से चले जाओ वरना बहुत पछताओगे।
अरे पर ऐसा क्या है इस गांव में?
मुझे कुछ नहीं पता, तुम सब जाओ, भाग जाओ।
कम से कम दरवाजा तो खोल दीजिए। अंदर से आवाज आना बंद हो जाती है। सब हार मानकर वहां से चले जाते हैं। वे सभी गांव के हर घर पे जाकर गांव वालों से मिलने की कोशिश करते हैं, पर कोई भी अपने घर का दरवाजा नहीं खोलता। चलते चलते अब वो पांचों दोस्त गांव के बिल्कुल बॉर्डर पर आ जाते हैं। यहाँ पे उन्हें एक बहुत बड़ा घर दिखाई देता है। अपने सामने इस बड़े से घर को देख के वो सभी बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं। पांचों अपने सामने इस बड़े से घर को हक्के बक्के होकर देख रहे होते हैं। ये घर बहुत ही सुंदर तरीके से सजा हुआ होता है। गांव के बाकी घरों के मुकाबले ये घर बहुत ही आलीशान होता है।
वाह यार, क्या घर है, वो भी ऐसे सुनसान से गांव में।
ये तो और भी ज्यादा अजीब है। मैं फिर कह रही हूँ, चलो हम यहाँ से चलते हैं। सब निशा की बातों को इग्नोर कर देते हैं।
चलो हम सब अंदर चलते हैं।
हाँ चलो अंदर चलते हैं।
ये कहते हुए कमल घर के दरवाजे पर नॉक करता है। 2-3 बार नॉक करने के बाद घर का दरवाजा अपने आप खुल जाता है और सब ये देख के हैरान हो जाते हैं क्योंकि दरवाजे की दूसरी तरफ कोई भी नहीं होता है। सभी थोड़ा डर जाते हैं, पर कमल अपना कैमरा लिए हुए सावधानी से घर के अंदर कदम रखता है। कमल के पीछे पीछे बाकी सब भी अंदर चले जाते हैं। घर के इंटीरियर को देखकर सभी एक बार फिर चौंक जाते हैं क्योंकि घर बहुत ज्यादा आलीशान होता है। ऐसा घर तो शहर में भी आसानी से नहीं मिलता, पर यहाँ एक सुनसान गांव में उन्हें ऐसा आलीशान घर देखने को मिल गया। पांचों सभी ओर से घर को और घर में रखी हुई चीजों को देखने लगते हैं। कमल सब कुछ अपने कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा होता है। निशा की नजर दीवार पर लगी हुई कुछ तस्वीरों पर पड़ती है। वो दीवार के थोड़ा करीब जाती है और उन तस्वीरों को गौर से देखने लगती है। तस्वीरों को पास से देख के वो थोड़ा हैरान हो जाती है और सभी को अपने पास बुलाती है। गाइस, जरा यहाँ आना, ये देखो। सभी निशा के पास आ जाते हैं।
क्या हुआ निशा?
ये देखो, ये तस्वीरें, तुम्हें इनमें कुछ अजीब नहीं लग रहा? सब तस्वीरों की तरफ देखते हैं। अरे वाह, ये औरत तो बहुत सुंदर है।
हाँ, लगता है यही इस घर की मालकिन है।
यार ये तो बहुत ही सुंदर है।
पर इन सभी तस्वीरों में नीचे अलग अलग तारीख है। सभी में 20 सालों का गैप है और ये 3 तस्वीरें हैं। इसका मतलब कि आज के टाइम पर इस औरत को कम से कम 60 से ज्यादा की उम्र का होना चाहिए। पर तस्वीर में इस औरत की शक्ल पर वक्त गुजरने का एक भी निशान नहीं है। ये इन सभी तस्वीरों में एक ही उम्र दिख रही है। ऐसा कैसे हो सकता है? तुम्हारी बात तो सही है।
अरे क्या पता, शायद इन्हें अपने आप को बूढ़ा होते हुए देखना पसंद नहीं हो, इसीलिए इन्होंने अपनी एक ही उम्र की शक्ल के साथ तस्वीरें बनवाई हो।
हाँ, ऐसा भी हो सकता है।
पीछे से किसी के सीढ़ियां उतरने की आवाज आती है और सभी पीछे मुड़कर देखते हैं। सीढ़ियों से एक औरत नीचे आ रही होती है जिसकी शक्ल तस्वीरों वाली औरत से हूबहू मिलती है। उसके कंधे पर एक पंछी बैठा होता है जो काले रंग का होता है। सब इस औरत को देखकर बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं क्योंकि ये औरत बिल्कुल भी बूढ़ी नहीं होती है।
Thanks for watching Scary Drive. Please like, subscribe and share with your friends.